अलो बच्चो कैसे आप लोग मैं इचाथ दूलू सिंगे का फिर से आपको साहवत करता हूँ एडिवी स्टार लेनिक प्रेटफों में बच्वो आज का लेक्चर होने वाला है वाई शॉट ओन कानेटिक थेवर गैसे बहुत बच्चो का डिवान था गिसर के टीजी का वाइ कर देंगे जो भी सवाल आएगा गारंटी देता हूँ कि अगले बार जो भी कोई भी सवाल आएगा के टीजी का सवाल नी चूटेगा बस दो चार पॉइंट अपने को धिहान में रखना है उससे पहले मैं बता दू राइंक बूस्टिंग को सगर तुमें 60 देज में तुम इसली इंप्रूफ कर सकते हो अगर तुम राइंक बूस्टिंग कोर्स लेते हो जो की अल्रेडी बहुत 1000 से जादा लोगों लेलिया 60 देस प्रिपरेशन के लिए बेस्ट रहे का राइंक बूस्टिंग कोर्स के बारे में कोई भी जान करी चाहिए तो मुझे तुम वाट्स कर सकते हो अगर तुम्हें स्कोर्स करने में कोई भी जान करी चाहिए तो मुझे तुम वाट्स अब कर सकते हो बाकी डिटेल और इनी मैं बना चुका हूँ ठीक ना देख देना वीडियो चलो स्टार्ट करता है कारेटिक थोडियो फ्कैस पे इसमें कुल मिलाके पास तरिक पास टॉपिक पे ही वो सवाल पूछता है दो है उनीस क्या पिछले 10 साल 20 साल का सवाल भी देख लो 90% कोशन इन पास टॉपिक के उपर बेज्ड होते हैं तो अपर एक एक करके इंडिविजुल इन टॉपिक को स्टेडी करेंगे और फोर देंगे स्टार्ट करते हैं पहला टॉपिक आता है कोलीजन और कोलीजन और प्रेशन चलो मानलो मैं क्या बोल रहा हूं यह गैस का मॉलिक्यूल है एक एक बास सुनना गौर्थी क्योंकि इंपोर्टेट है यह गैस का मॉलिक्यूल है सबसे पहला सवाल दो यह उनीस में इस सवाल आ चुका है अभी तुरंद किया उसने बोला कि बताओ इस मॉलिक्यूल ने इस वाल के उपर कितना प्रेशर एक्जर्ट किया क्या पूछा कितना प्रेशर एक्जर्ट किया मैंने क्या निकाला इनिशल मोमेंटम इनिशल मोमेंटम किता है माइनस एमें टोवी चेंज इन मोमेंटम किता है माइनस एमें तो फोर्स आ गया एक बार फोर्स आ गया तो इस वाल के उपर प्रेशर किता लगा फोर्स अपॉर्स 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 क्या है इस डूरेशन से इस डूरेशन तक लगने वाला टाइम तकड़ाने में जो लगा टाइम उस तो टाइम दूरेशन एक्सपेंड हुआ उसी वही यहां पर टी है जिससे डिवाइड करते तो एफ एवरे आता है इसके उपर दोनीच में एक सवाल पूछा था कि इतने ग दिया हुआ है इस पीड दिया हुआ है प्रेशर पूछा है कुछ भी नहीं करना एक मॉलिक्यूल का डिल्टा पी में चेंज क्या हो जाएगा टू एंडी को लिजन एलास्टिक है तो एक मॉलिक्यूल के जो मोमेंटम में चेंज होगा मास कितना है 10 to the power minus 25 into velocity of one molecule जो कि तुम एक मॉलिक्यूल की वैसे एक मॉलिक्यूल की वैसे कितना मॉलिक्यूल पर सेकेंड तकड़ा रहा है 10 to the power 22 molecule तकड़ा रहा है जाने कि मोमेंटम में चेंज आएगा तो टल वो इतना आएगा तो force जो आएगा वाल के उपड़ इतने का यही कहा जाएगा इतना पास्कल मेरा प्रों कि हाल का यू shitty ठाहिटल का लिजा trabousma bak Basically कभी ये ग्राम में दे ये रेगेडरो नमर और फोल स्कामें चुछ भी दे ध्यान नट रखना यूनिट का बस ध्यान लखना द्यान रखना वागी ये सवालों तुमसे कभी नहीं चूटेगा नेक्स सवाल की देने साथ एक में रूट 3 ग— आता है., और रूट 2 रट बाइल की अमाता है never रूट 3 से पूरे को डिवाइट कर देता था, 1 is to something is to something, या रूट 8 by πै से पूरे को डिवाइट करता था, और वो वैलू तुम्हें याद कर निये, मुझे तो याद निये, प्रिवियोस यहाँ पर आई टी का अब्जीक्टि सवाल देखना, सवाल क्या रहेगा सवाल ऐसा रहेगा कि माल लो मेरे पास एक H2 गैस है और 27 डिगरी सल्सियस पे और एक O2 गैस है माल लो 327 डिगरी सल्सियस पे और बोलेगा दोनों के RMS स्पीड का रिश्यो बताओ यादि कि V RMS of H2 upon O2 अब हम लोग जनरली क्या करते हैं आख बंद करते हैं और तुरंद में रिश्यो निकालने की कोसिस करते हैं तो H2 के लिए क्या लेकिंगे 3RT अब टेंपरेचर अगर तुम 27 ले तो तुम गलत ले रहे हो क्योंकि आपने को ट रहे हैं दो दो की गलत है तो कि यह क्या होता है यह होता है दो गराम पड़मोल गराम थोड़ी है साई है अपने को ट थो दीपाल माइनस 3 kg पर बोल यानिक यहां पर टू इनु दू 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 भामानस 3 ले अ पर कि धान रुट का वरना यह गलत हो जाएगा तुम करोंगे calculation वैसे यह अंडरूट 3R into 327 वोले तो कहा गया तीन सुसाइट बोले तो 600 आ गया अपॉर ऑक्सिजन का सोल दूना बत्तिस बत्तिस गुना दस की पावर माइनस तीन करना मत भूलना रिशयो लो काट कुड़ दो आड़े में स्पीड के रेशयो तुम्हें मिल जाएगा इस त आफ डिफ्यूजन इस परपोश्टल टू आड़े मेस वेलो सिटी यानि कि दो चैंबर में गैस है हमने पार्टिशन खतम कर दिया किस रेट से दोनों गैस एक दूसरे में डिफ्यूस करेंगे वो जो रेट आफ डिफ्यूजन होता है कभी-कभी वो पूस्ता है कि वो तक लेट है अपने को केजी परव में नवी ग्राम परव में और टेमप्रेचर लेना है केल्विन के बाकि तुम इस तरह का रिश्यू वाल सवाल कर लोगे हजारो बार आचुका है जे इमेंस में हडाभ आचुका है देख लिजा अब आते हैं इनरजी के ओपर अब इसी ब पहुलों राइंडउम मोशन कर रहे हैं तो राइंडब मोशन थे हैं तो टोल किनेतिक इनधोन सीरियाली सोTh頃 राइंडव मोशन के वीप्ट BIG व於 को सुलिद तोतल नेटीकी स्थ लुव घैस होती है विप्ट मातनिन सीए कोनेटीक है इंटड़ीकोशन के वा यानि कि अगर इक रूम में गैस मनलेब गैस है समझ लो कोई मॉलेकूल है मानदो अपने पास अपने पास औ यह क्या कर रहा हो गा सिर्फ भागी नहीं होगा फो सकता है तो यह अपने अक्सेस के बाद घुम मीडा होगा जानि रहा हो रेकिस तो जो energy हमें मिलेगी उसी को बोलेंगे internal energy of gas या फिर तुम बोल दो kinetic energy of gas वैसे यह term का ज्यादा use आता है, इस term को आपन ज्यादा use करते हैं, अब एक बात बताओ, अभी तुमने क्या देखा, कि velocity is function of temperature, भाई, velocity is function of temperature, और velocity अना function of temperature है, तो पक्की बात है, kinetic energy is half mv square, means kinetic energy will be function of temperature, यानि कि internal energy will be function of temperature, internal energy of gas molecule, internal energy को use remote करते है, is function of temperature, हमने कुछ calculate किया, और हमें क्या पता चला, कि internal energy या फिर kinetic energy of gas is given by F by 2R into N into T, किसी temperature T पे ये किसी भी gas की kinetic energy होती है, तो ये पता है, आर गैस constant है, T मेरा temperature है, अब तुम बोलोगे सर, ये F क्या है, S को बोलते है, degree of freedom, S को क्या बोलते है, degree of freedom, अब ये degree of freedom क्या बला है, इसको समझे के लिए हम इस चार्ट को समझते है, मालनों ये monotomy gas है, ये monotomy gas कितनी direction में भाग सकता है, X में भाग सकता है, Y में भाग सकता है, Z में भाग सकता इसमें इसलिए chemistry वालों में पढ़ना वाइवरेशनल अपन सिर्फ चाले के चलने टांसलेशनल और रोटेशनल वाइवरेशनल भी होता है लेकिन वो तुम क्यों पढ़ लेना मैं नहीं प्रहा रहा मोनाटॉमिक गैस है तीन डारेक्शन में भाग सकता है तो तीन डारेक्शन भी तो है, x के बाउट भी घूम सकता है, y के बाउट भी घूम सकता है, z के बाउट भी घूम सकता है लेकिन बुला सिर्फ दो एक्सिज के बाउट घूमेगा तभी उसकी energy significance आईगी ऐसा क्यों अगर वो y के बाउट घूमता है तो देखो bond के बीच की कुस दूरी है तो moment of कुछ significant आएगा अगर वो X के बाउट घूमता है molecule का radius कितना छोटा इतना छोटा radius होगा तो इसका moment of inertia लगभग negligible आएगा लेकिन अगर वो Z के बाउट घूमता है तो Z के बाउट भी distance है यानि कि moment of energy negligible नहीं आएगा यानि कि 2 rotational motion है और 3 translational motion है तो degree of freedom कितना आ गया भाई साब पांच आ गया ना दो rotational 3 translation अब triatomic non-linear या फिर हाँ मतब triatomic non-linear बोल दो अच्छा यह क्या था diatomic या triatomic linear triatomic linear क्यों भाई co2 molecule है अब co2 molecule का characteristic obviously बात है o2 की तरह ही होगा दोनों ऐसे ही तो होगा इसलिए co2 का भी degree of freedom पाच होगा और o2 का भी degree of freedom पाच होगा लेकिन अगर मैं so2 लू या h2o water vapor लू उसका degree of freedom छे होगा छे क्यों होगा तीन है मेरा translation x y z में भाग सकता है साथ में 3 axis के बाउट rotate करेगा और तीनों में i y i x और i z कभी 0 नहीं होगा यह मेरा z है यह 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 वाई के बाउट भी दूरी है यह मेरा x है x के बाउट भी obvious सी बात है इस के बाउट पी तुम देखो का गया यह दूरी है कुछ न कुछ distance है और तुम देखो यह जैड है जैड के बाउट पी तो इसका कुछ न कुछ डिस्टेंस है यानि कि तीनों के बाउट significance है degree of freedom यहां पर किता हो जाएगा छे हो जाएगा यानि कि molecule देखो पहचानो और degree of freedom लिखना सिख लो अगर तुम्हें degree of freedom लिखना सिख लिया तुरंत में तुम internal energy या जैस की kinetic energy को लिख सकते हो f by 2 r n into t या n f by 2 r into t f by 2 r को बोलते है cv अगर तुमने thermodermy से पढ़ा होगा तो molar heat capacity at constant volume cv बोलते हैं इसलिए हम क्या बोलते है cv जो होता है delta u जो होता है वो temperature का function होता है उसको किसी चीज़ पर depending करता है kinetic energy of gas सिर्फ temperature के उपर depend करता हो किसी चीज़ के उपर depend करता है अब एक चीज़ और में तुम्हें बताता हूं यू क्या आ गया f by 2 r या u को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं n cvt by f by 2 r को मैंने cv लिख दिया अलग अलग गैस के लिए cv की वैलू अलग अलग होगी monotomic के लिए 3 by 2 r होगी diatomic के लिए linear वाले के लिए 5 by 2 r होगी triatomic non-linear के लिए 6 by 2 r होगी cv की वैलू अलग लाएगी temperature से multiply करेंगे तो उस gas की kinetic energy आ जाएगी अच्छा एक बात बताओ एक बात बताओ मैने बोला कि and delta t को और क्या लिख सकते हो तुमने बोला एक काम करते हैं na nc delta t है ना तो एक काम करो n f by 2 r into t और nr t को तुम कुछ लिख दू हमने बोला क्या लिख ओगे NRT को क्या मैं PV लिख सकता हूँ भाई ओवियसी बात है चाहे दुनिया में कोई भी गैस हो चाहे दुनिया में कोई भी गैस हो इस रिलेशन को तो कोई नहीं भूल सकता कौन सा रिलेशन PV is equal to NRT तो मैंने NRT को PV लिख दिया तो ये भी एक kinetic energy का formula आ गया ये इमेंस में इस पर सवाल पुछ चुका है सवाल कहां गया सवाल ये है 2 kg of monotomic gas at pressure of इतना density अपने को दिया गया है what is the order of energy of gas जब भी कहां गया है चल क्यों बीड़ा है जब भी वो energy की बात करता है जब भी वो energy की बात कर रहा है अपने को क्या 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 दिया है अपने को एक तो pressure दिया हुआ है बड़ अपने को या volume बीच है ये क्योंकि अभी हमने निकाला कहां गया कहां गया चिप कहां गया f by 2 into pv ध्यान रखे हो f by 2 into pv monotomic gas दिया हो monotomic gas का f किता होता है f होता है 3 by 2 degree of freedom 3 होता है तो f by 2 pv pressure किता है 4 into 10 to the power 4 into volume लेकिसा volume तो नहीं थिया है अड़ भाई density दिया है mass दिया है तो अपके volume देगा क्या पागल बागल हो गया क्या होगा mass upon density is volume mass कितना है 2 density कितना है 8 check my calculation यही मेरी u key value हो गई gas की kinetic energy हो गई अगला turn आता है kinetic energy conservation के उपर सवाल क्या रहेगा दो चैंबर में gas बंद है बाहर से बिल्कुल isolated है मतलब यह बिल्कुल कैसा है मतलब क्या बोलते है adiabatic है ना energy बाहर जा सकती है ना energy बाहर से अंदर आ सकती है जो energy इसके पास होगी वही जो energy इसके पास होगी और जो energy इसके पास होगी total energy पूरे system का इसके अंदर ही बंद रहने वाला है ना energy बाहर जाएगा ना energy अंदर आएगा और सवाल क्या पुछेगा अचानक से partition हटा दिया पहले इसका temperature T1 था इसका temperature T2 था अब बताव final temperature इस पूरे gas mixture का क्या होगा energy conservation का सवाल है इसका internal energy U1 था इसका U2 था और finally इसका U हो गया तो U नहीं नहीं काल सकते क्या भाई U1 प्लस U2 ही तो यू होगा U1 प्लस U2 ही तो यू होगा क्यों क्योंकि energy conservation ना energy बाहर से अंदर आई ना अंदर से बाहर गई इसका कुछ खर्च नहीं हुई है इसलिए ध्यान रखना कई लोग smart लोग क्या बोलते है सर पार्टीशन हटाया है वर्थ वर्थ भी तो कुछ gas करेगा तो energy वहाँ भी तो वेश्ट होगी कोई ऐसा समाल में लिखके देदेगा नहीं देगा तो माल लेना कि जब पार्टीशन हटाया तो कोई वर्थ नहीं हुआ है यानि कि टोटल नेर्जी ऑफ सिस्टम इनिस्ट्र और फाइनल क्या है मेरा कल जर्व है सिमलर्डी अगर ऐसे नहीं देगा तो ऐसे देगा कि दो अलग अलग चैम्बर ने गैसे दोनों को एक रोट से जोर दिया इनर्जी का कोई लॉस बाहर के तरफ निगोड़ा फाइनली दोनों सेम टेंपरेचर पर आ गया उस टेंपरेचर की वेलू बताओ करने को यू के बड़्ाबर करना है आप तुम्रों चीज़ देगा क्या नहीं वह तुम्हे कोई तीन चीज़ देगा तो कोई भी तीन चीज़ दे कोई तीन confirmed gather को और सुटेंट। इंतिन नहीं तो सब्मॉस तस अच्छा protocol है जेए मेंस का सवाल है असे पेटर बाइ इंसुलेटिंग पार्टिशा बिखने हो वन अफ देटर है वाल्यूम वी वन बहुत बढ़िया कंटेन आइडियल गैस पेशर पीवन अच्छा तेमपरेचर टीवन दूसरे का वी टू पी टू टीटू होगा ठीक है इफ पार्टिश पन एंफ फंडसर हहा और एंटू क्या होगा पी टूवी टू अपन हरूट वोला हमयरे अभी टूटल इनर्जी दोनों की क्या क्या कंबाईं यह बताँ तो यह कर लेते हम और कंबाइन अरजी को है वह ऐन 1 ? we 2 t clean into q helps you to see me अ different बिलकुल हो सकता है यहां पर कुछ भी नीग है घॉच बढ़ दोनों गास को क्या मानके चले दोनों सेम गास है दोनों d के डॉनों कि सीवी क्या है सेम है अब फाइनली जब यह पूरा गैस को पार्टिशन हटाया यहां पर चाहां यहां पर अेला प्लस एंटू बचा वाल्यूम गया अच्छा फाइनल टेमरिचर चाहो गया गया तो बता इस गैस क्या सीवी तो सीवी हो क्योंकि दोड़ों की सीवी क्या मैंने मानी है से मानी है अच्छा हमें वाताना है यू 1 प्लस यू 2 बढ़ावर यू 1 cv t1 प्लस एंटू cv into t2 बढ़ावर n1 प्लस n2 into CV into T काट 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 N1 की वैलू डाल दो N2 की वैलू डाल दो कुछ नकुछ T की वैलू आ जाएगी इस तरीकी का सवाल पूछेगा द्याम रेखना इनर्जी करनेर्वेशन करना और काम आजएगा एक सवाल बहुत से मस्चेर का सवाल यह देख रहा है तुम्हें स्कीन पर दिया एन वन मोलेर सीवीवन बोलर हीट कैपसिल या कॉस्टे वॉल्यूम सीपीवन एमवन सिमिलर्डी एंटू सीवीटू सीपीटू एमटू बोला दोनों को मिक्स कर दिया लेकिन ध्यान नटना जब भी वह मिक्स करेगा तो एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है मिक्स्टर के टाइम में तम्परेचर में चेंज नहीं होना चाहिए कुछ भी पूच्छ देगा M-Equivalent क्या होता है बच्पश दे पढ़ते आ रहे N1 M1 प्रस N2 M2 upon M1 plus M2 CV mixture क्या होगा N1 CV1 plus M2 CV2 plus N1 plus N2 गधे को भी आ जाँ CV of mixture क्या होगा CV क्या होता है M2R F of mixture upon 2R यहां से F of mixture भी आ जाएगा अच्छा गामा अफ मिक्चर क्या होगा, CP of mixture भाई, CV of mixture, अच्छा CP of mixture क्या होगा, N1, CP1, CP2 upon N1, CP2, कई लोग directly भी निकालते हैं, पता क्या, CV क्या होता है, CV होता है, CV होता है, R upon gamma minus 1, यहां तर मुझे थोड़ा बहुत याद है, अगर तुम CV of picture निकालोगे, तो directly गामा अफ मिक्चर कुछ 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 करते हैं, कुछ कुछ तो आई जाएगा, F of mixture, यही बस रट के रखना है, रट के रखना है, temperature same रहता है, मिलाते है, यह सब हो जीता है, Funda, इसके उपर भी सवाल पूच दिया है, गदे कुछ छोड़ते ही नहीं है, बार बार के सवाल पूचा, बार बार क हीकार है, हीलियम ठाल सेखना होता है, हीलियम ठाल अमिक अच्छों, आपने हीता हूता है, ऱैठ पूच्छर, जीक फिन स्वालते होता है, यह जापने है, ow अधने हоль पूच्छ को छोड़ता है, याजना है, यार और सी वीवह फान्स ऑप्णिम सवाल इन फोटायन ठुर् मतलब कि यह सबसे important है जो कि पिछले साल, पिछले दो साल से यह सवाल पूछा जा रहा है और कहीं न कहीं सब को इसमें बहुत दिक्कत होता है बट तुम्हें आज से इसमें दिक्कत नहीं होगी mean free path क्या होता है अब कई सारे gas molecule है एक gas molecule दूसरे gas molecule से तक्र खाता है तक्र खाएगा पकी बात है तो तक्राने में जो वो distance travel करेगा एक दूसरे से तक्राने में जो यह gas molecule से तक्रा रहा है तो जो distance travel करेगा उसे distance को denote करते हैं lambda से और उसी lambda को बोलते है mean free path जब तुम लेम्डा का derivation करोगे derivation तुमको internet पे मिल जाएगा तुम्हें एक बार mean free path खोजना derivation मिल जाएगा तुम्हें क्या पत देगा lambda जो होता है वो rt upon root 2n pi r square to p होता है यानि कि अपने काम का यह formula तो बहुत कम है काम का क्या है कि जो lambda होता है वो proportional होता है temperature by pressure का temperature upon pressure के proposal होता है velocity से आढ़ा होगा तो भाई यह vrms से आढ़ा होगा तो तक्राने में कित्ता टाइम लएगा displacement is equal to velocity into time time बढ़ा displacement upon velocity यानि कि lambda upon vrms time होगा तक्राने वाला इसी time को बोलते है time of collision या relaxation time lambda पता है vrms पता है divide कर दो तो relaxation time या time of collision मिल जाएगा time of collision किसके परपोचल है vrms पती के परपोस्टल हो गया toward root t अपटी के पपोस्टल हो गया तो क्या है तक्राने वाला टाइम relaxation time पिछले साल एक सवाल पूछाता था बहुत बहुतनी ना इसको मानता हूँ सवाल क्याता सुनना Usएदर considered an ideal gas confirmed in a isolated closed chamber एक closed chamber में gas बंद है as a undergoes adiabatic expansion अब जहां पर इसने adiabatic बोला मेरे दीमाग में तुरंत आ गया adiabatic बोले तो PV की पावर गामा इस इकोस तू कॉंसे या TV की पावर गामा माइनस इकोस तू कॉंसे या अपने को पता है the average time of collision यानि किया तौ की बात कर रहा है between gas molecule increases as V की पावर Q तो Q की वैलू क्या होगी average time of collision मैं तुरंत पीछे गया collision का time root T by P के पपोसल होता है collision का जो time होता है वो पपोसल होता है under root T by P के मैंने मुला आप PV क्या का है चक्कर ले रहो P को गाइब करते है न अपन क्योंकि अपने को volume के term में सब कुछ चाहिए और अपने को ये दो equation पता है हमने क्या किया under root T हमें पता था PV बड़ावर nRT हमने बोला P को हम लिख देते हैं nRT upon V, V चला गया उपर यानि कि ये प्रपोस्टन आगया V upon root T के अच्छा अब मेरे को अपना अपन फिल हो रहा है V upon root T मैंने बोला यार root T को भी गाइब करना पड़ेगा क्यों गाइब करना पड़ेगा root T को इसलिए गाइब करना पड़ेगा क्योंकि सारा कुछ V के टर्म में लिखना है तो यहां T V की पावर गामा is equals to constant यानि कि T बड़ा आपर constant upon V की पावर गामा तो क्या है T की वैलो क्या आगए K upon V की पावर गामा-1 यहां पर डाल दो जैसे डालो कि V divided by T की पावर 1 by 2 यानि की पावर 1 by 2 यह उपर कूद गया तो यह क्या हागिया यहां गया V into gamma-1 की पावर 1 by 2 यानि की यहां गया जोडना तो क्या रहे V की पावर 1 plus gamma- gamma-1 by 2 यहां रहे रहे V की पावर gamma-1 by 2 यानि की जो मेरा Q है उसकी value है gamma-1 by 2 answer C is the correct option बस तुम्हें रटना क्या है तुम्हें बस यह दो point रटना है सवाल एक-एक बन जाएगा guarantee बता के चल रहा हो यह कहां से आया यह पता करने के लिए तुम net पर कहीं भी सर्च करो तुम्हें कहीं सारे वीडियो मिल जाएगे यह अपना क्या हो गया complete complete हो गया ठीक है अब मैं तुम्हें क्या बोल रहा हूं कि अगर तुम्हें कोर्स जोइन करना है RBC का बेस्ट कोर्स होगा जोइन करने ना कोई दाउट हो कोर्स क्रेटेड वीडियो को वर्सप कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना बाई